नमस्कार दोस्तों तो आज हम आपके लिए लेकराएं एक नई सीरीज जिसके इंदर हम बात करेंगे दुनिया भर के अरजईबो गरी borders के बारे में तो आज पहला पार्ट यह की अंदर डिसके आदर नर्शेंको के बारे में जो की एक डिवार है यानिक वाल है तो उसके बारे हम बात करेंगे आज तो अगर हम आप चैनल पर नहीं आएं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए और बैल आइकन को प्रेस कर दिए चलिए शुरू करते हैं तो से पहले हम देख लेते हैं कि यूएस मेक्सिको बॉर्डर यानि कि यूएस मेक्सिको की जो वॉल है बीच में वह एक्जेक्टली कहां पर लोकेट है तो आप देख सकते हो स्क्रीन पर यूएस का मैप है इसके अंदर 50 स्टेट से ठीक है ऊपर कैनड़ा आता है नीचे मेक मेक्सिको और इधर पैसिफिक ओशन तो मतलब यह पूरा एरिया है जिसके तुरू यह पूरा बॉर्डर भुजरता है यानि कि यूएस के चार्ट स्टेट्स इंवल्व होते हैं इसके अंदर कैलिफोर्निया एरिजोना निव मेक्सिको और टेकसस निव मेक्सिको अब बढ़े जो बॉर्डर है उनमें से दसव्य नमबर पर यूएस मेक्सिको रहता है इसकी लंबाई करीब 345 km है 3045 km में से सिर्फ 1045 km का जो border का area है उसमें fencing हो रखी है बाकी जो 2100 km जो area है उस पर कोई fencing नहीं हो रखी है ठीक है लेकिन proposal है कि ज्यादा से ज्यादा fencing होगी तो अगर 200 km पर आपको fencing करनी है तो खर्चा करी 45 billion dollar का है अब आप इससे comparison कर सकते हो कि भारत का जो defense budget है सारा का सा वो 65-70 billion dollar का है तो इसका यह बहुत बड़ा amount अपने हाप में US government हर साल US Mexico border के ओपर खूब खर्चा करती है 19,555 border petrol agents हमेशा तैनात होते हैं US Mexico border पर 9 unmanned aerial vehicles deploy करे गए हैं surveillance के लिए और 2000 national security guard और 5200 activity troops जो हैं वो हमेशा deploy होते हैं border के ऊपर illegal immigrant की बात करें तो US department of homeland security report जो 2015 के अंदर आई थी उसमें पता लगाया था कि Mexico से 2015 के अंदर 1,70,000 लोग illegally enter करें और unauthorized immigrants from Mexico 2016 तक सारे मिलाकर 56 लाग थे यानकि 56 लाग लोग सिर्फ मेक्सिको से US के अंदर आए illegally 2016 तक और वो रह रहे हैं और total illegal immigrants की बात करें from all over the world चाहे वो इंडिया से हो पाकिस्तान से हो या वर्ल्ड के किसी भी निशन से हो तो 2016 तक उनकी तादात थी एक करोट 7 लाग जो की US की population का साड़े 3% है तो आप सोच सकते हो कि कितने लोग illegally enter कर चुके हैं US के अंदर और रह रहे हैं इसलिए हर साल यूस-Mexico border के ओपर इतना खर्चा किया जाता है और हमेशा हर एक President US का एक emphasis बड़ा ही मतलब बहुत ज्यादा emphasis देते हैं US-Mexico जो border wall है उसके ओपर और खर्चा भी किया जाता है तो I hope everything is clear to you about US-Mexico border if you like the video please subscribe the channel and hit the bell icon thank you